जय हिंद and welcome back to the channel. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग का इंट्रोडक्शन आज की वीडियो में भाई लोगों सबको देने वाला हूं, क्योंकि कोई भी पढ़ेगा अकाउंटिंग, अगर इतना टाइम अपना अकाउंटिंग पढ़ने में, अकाउंटिंग सीखने में खर्च करने वाले हो, तो सबसे पहले ये तो पता होना चाहिए कि भाई ये चीज है क्या, अकाउंटिंग क्या है, क्यों है, क्यों पढ़नी है, पढ़ने से कोई फायदा होगा भी नहीं होगा, किस लिए हम इतनी माथा पड़ी करें, क्यों भाई मैं पबजी नहीं खेलूं, मैं पबजी खेल सकता हूं इतने टाइम में जाके मजे मार सकता हूं, तो मैं अकाउंटिंग क्यों पढ़ूं, क्या मतलब निकलेगा इसका। तो वही समझेंगे कि अकाउंटिंग क्या है, क्यों है, कैसे काम करती है और क्यों हमें पढ़नी है और क्यों हमें एक स्पेसिफिकली डबल एंट्री सिस्टम को ही पढ़ना है, तो वो सारी चीजें देखेंगे। तो चलो देखते हैं। सबसे पहली बात देखो, meaning of accounting introduction. Introduction आज हम देखेंगे अकाउंटिंग का। मैं चेंज कर लेता हूँ कलर पेन का, रेड कर लेता हूं ताकि अच्छे तरीके से दिखाई दे। देखो अकाउंटिंग के कुछ एक ऑब्जेक्टिव होते हैं। ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य होते हैं। अकाउंटिंग जो हम पढ़ने वाले हैं, जो आप सीखने वाले हो आगे ग्यारहवीं में, बारहवीं में, इलेवंथ में, ट्वेल्थ में, फिर अपनी बीकॉम में, एमकॉम में, सीए करोगे तो सीए में, तो वो सारा काम जो सीखोगे, इतनी सारी किताबें अकाउंटिंग की पढ़ोगे, उनके पीछे ऑब्जेक्ट क्या है, क्या उद्देश्य है। तो उद्देश्य भैया तीन है। क्या क्या है? एक तो रिकॉर्डिंग, एक क्लासीफाइंग और एक समराइजिंग ऑफ इंफॉर्मेशन डेटा। तो इसका मतलब क्या होता है? देखो, रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग और समराइजिंग। कोई भी काम चालू कर रहे हैं, कोई भी बिजनेस हम चालू कर रहे हैं, तो उस बिजनेस में हम बहुत सारे ट्रांजैक्शन करेंगे। जो फर्स्ट वीडियो मैंने बनाई थी वो बनाई थी मैंने डेबिट क्रेडिट के रूल के बारे में। उसमें मैंने बताया था कि ट्रांजैक्शन जो होते हैं वो बिजनेस में कुछ भी आप करते हो जिसको आप पैसे में माप सकते हो उसको ट्रांजैक्शन बोलते हैं। जैसे मकान किराए पे लिया वो भी एक ट्रांजैक्शन है, गाड़ी में बैठ के गए पेट्रोल डलवाया वो भी एक ट्रांजैक्शन है, ठीक है। खरीद के लाए कुछ एक स्टेशनरी किताबें, पेन when अपने बिजनेस के लिए, वो भी एक ट्रांजैक्शन है, क्योंकि वहां पे कहीं ना कहीं या तो पैसे दे रहे हो या फिर किसी के पास में पैसे ले रहे हो, तो उनको बोलते हैं ट्रांजैक्शन। तो जितने भी ट्रांजैक्शन हम करेंगे, कभी हम बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में बहुत सारे ट्रांजैक्शन होंगे। आज हमारे पास कोई सामान खरीदने आएगा, कोई सामान बेचने आएगा, हम कुछ लेके आएंगे, हम कुछ लगाएंगे, हम बिजली का बिल भरेंगे, कई सारे काम बिजनेस हम करते हैं तो करने पड़ते हैं। अब ऐसे तो है नहीं कि बैठ के आराम से वहां पर गेम खेलेंगे, क्योंकि बिजनेस कर रहे हैं तो कुछ काम तो करने पड़ेंगे। तो वो सारे काम करेंगे तो वो हमारे ट्रांजेक्शन हो जाएंगे। तो उन्हीं ट्रांजेक्शन को जो हम लेन देन करेंगे उसी को ट्रांजेक्शन बोलते हैं। कोई ऐसे दिमाग को बर्डन देने की जरूरत है नहीं। तो उसी को हम क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। किस किस ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना है वो अकाउंटिंग हमें बताएगा। उसके बाद में रिकॉर्ड जब हम कर लिया, हमने लिख लिया कि हाँ भाई मैंने इतना खर्चा मैंने बिजली पे किया, इतना खर्चा मैंने मान लो बिजली पे किया, तो नीचे चले कहीं पे, हाँ चलो, इतना खर्चा मैंने बिजली पे किया, ये बिजली मैंने भराई, बिजली का बिल भरा और मैंने पेट्रोल भराया, ठीक है, पेट्रोल भरवाया और बाकी मैंने कई खर्चे किए, तो उन खर्चों पे मैंने जो जो खर्चे किए उनको सबको मैंने लिख लिया, तो यानी वो रिकॉर्डिंग हो गई। तो ये पहला पार्ट मेरा हो गया पूरा रिकॉर्डिंग कंप्लीट, ओके। अच्छा जी, उसके बाद में, उसके बाद में जब रिकॉर्ड हो जाएंगे वो ट्रांजेक्शन, क्योंकि मैं बिजनेस करूंगा एक दिन तो करूंगा नहीं, साल भर पूरे साल बिजनेस करूंगा और एक दिन में पता नहीं कितने ट्रांजैक्शन होते हैं, पांच, दस, बीस, पचास, और साल में होते हैं तीन सौ पैंसठ दिन। यानी मान लो एक दिन के दस भी ट्रांजैक्शन हुए और तीन सौ पैंसठ दिन से मैं इनको मल्टीप्लाई करूं तो मेरे तीन हजार छह सौ पचास ट्रांजैक्शन हो गए भैया साल के, तीन हजार छह सौ पचास। दस ट्रांजैक्शन तो मैंने कम से कम माने हैं, लेकिन बिजनेस में पचास से लेकर सौ ट्रांजैक्शन भी एक दिन के हो सकते हैं।
अब मान लो सौ ट्रांजेक्शन होंगे तो आपके टोटल कितने ट्रांजेक्शन हो जाएंगे, छत्तीस हजार पाँच सौ एक साल के ट्रांजेक्शन। तो इतने सारे ट्रांजेक्शन को आप फिर मान लो एक साल बाद में खोल के बैठोगे, देखता हूं भाई मैंने क्या क्या किया, आपको छत्तीस हजार पाँच सौ चीजों को देखना पड़ेगा, तो भाई दिमाग खराब हो जाएगा। तो इसलिए फिर हम क्या करेंगे, उनको क्लासीफाई करेंगे। <clears throat> Classify एक जैसे ट्रांजेक्शनों को एक साथ, एक जैसे ट्रांजेक्शन एक साथ, जैसे पेट्रोल भरवाने का ट्रांजेक्शन आपने क्लासीफाई किया कि <clears throat> एक पन्ना मैं बना लेता हूं अपने रजिस्टर का, उसमें बस यही लिखूंगा कि पेट्रोल मैंने कितनी बार भरवाया, <clears throat> ठीक है, तो उसको क्लासीफाई कर दिया आपने। तो आपको एक साल बाद में अगर देखना हो कि भाई पेट्रोल पे कितना खर्चा है, तो उस सब का टोटल लगाया, पेट्रोल का खर्चा पता चल गया, ठीक है। बिजली का बिल का मैं एक साइड में एक जगह लिखूंगा कि भाई बिजली का बिल कितना भरवाया, तो उसको फिर एक बार टोटल लगाएंगे तो साल के लास्ट में मुझे पता चल जाएगा कि एक साल में मैंने इतनी बिजली खर्च की। तो उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। ये मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, बाकी चीजें थोड़ी सी थोड़ी सी अलग होगी जब हम प्रैक्टिकल में देखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्लासीफाई कर लेंगे ट्रांजेक्शन को, ताकि आगे हमको देख पाना और समझ पाना आसान हो जाए, खूब सारे ट्रांजेक्शन में से ढूंढना नहीं पड़े, क्योंकि हम लिखते रहेंगे लिखते रहेंगे। अब मान लो आज पेट्रोल भराया, फिर कई एक महीने बाद में पेट्रोल भराया, तो ढूंढते रहेंगे उसमें पेट्रोल कहाँ कहाँ पे। तो उसको अगर क्लासीफाई हम साथ साथ में करते रहेंगे तो साल के लास्ट में जब भी हम देखेंगे या फिर कोई और देखेगा हमारे बिजनेस में क्या क्या चल रहा है, तो उसको देखने में समस्या नहीं होगी। और फिर लास्ट जो स्टेप है क्लासीफाई करने के बाद समराइजिंग। समराइजिंग क्या होता है, समराइजिंग मैंने आपको भी समझा दिया। जैसे रिकॉर्ड किया हमने कि पेट्रोल हम भरवा रहे हैं, भरवा रहे हैं, भरवा रहे हैं, लिखते जा रहे हैं। फिर उसको क्लासीफाई किया कि एक पन्ने पे हमने लिख लिया कि petrol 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 कितने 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 रुपए का, कितने कितनी तारीख को हमने भरवाया, उसको हमने क्लासीफाई कर लिया, ठीक है। अब समराइजिंग का मतलब यह है कि मान लो महीने के हिसाब से फिर मैंने उसका टोटल भी लगा लिया कि भाई अप्रैल के महीने में इतना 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 पेट्रोल भराया, और टोटल पेट्रोल की बात करूं तो अप्रैल के महीने में दो हजार रुपया भराया, उसको आपने लिख लिया। तो उसको आपने समराइज कर दिया कि पूरे अप्रैल को देखने की जरूरत नहीं आपको, पूरे अप्रैल में कितनी बार भरवाया उसको देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उस समरी को, उस टोटल को देख लो कि हाँ भाई अप्रैल में दो हजार का भरा, फिर मार्च में ढाई हजार का भरा, फिर मई जून में भरा पंद्रह सौ का, इस तरीके से आप टोटल करके रख लोगे तो उसको बोलते हैं समराइजिंग। यानी बहुत सारी इंफॉर्मेशन को छोटा करना, जोड़ के घटा के जैसे भी करके उसको छोटा कर दो, समराइज समरी बना दो उसकी, ताकि उसको जस्ट थोड़ी सी चीज को देखते समझ में आ जाए कि क्या हिसाब किताब चल रहा है। तो ये तीन काम जो है अकाउंटेंसी में किए जाते हैं। अब ये तो मैंने समझाने के लिए आपको पेट्रोल का उदाहरण लेके समझा दिया, लेकिन यहां पे होता क्या है, अपने जो रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग और समराइजिंग, इसमें क्या करते हैं हम, रिकॉर्डिंग होती है जर्नल एंट्री में। जर्नल एंट्री में जो मैंने आपको जर्नल एंट्रीज का रूल बताए थे पिछली वीडियो में और डेबिट क्रेडिट के रूल बताए थे, वो जर्नल एंट्री वो रिकॉर्डिंग का फेज है, रिकॉर्डिंग का ट्रांजैक्शन जितने भी होंगे जर्नल एंट्री से उनको रिकॉर्ड किया जाएगा। फिर क्लासीफाइंग में जो उनको लेजर में पोस्ट करेंगे हम लेजर्स में, तो लेजर वो एक पन्ना है, लेजर जो मैंने बताया ना आपको कि एक पन्ने पे पेट्रोल के लिख लिए, एक पन्ने पे इलेक्ट्रिसिटी के लिख लिए, तो लेजर में जो अकाउंट बनते हैं हर चीज का अलग अलग अकाउंट बनता है और उसमें उसी टाइप की चीजें लिखी जाती है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी का बिल का अकाउंट बन गया या वेजेस का अकाउंट बन गया या फिर हमारा किसी भी तरीके का डेप्रिसिएशन का अकाउंट बन गया, तो उस अकाउंट में वो एक तरीके की चीजें वो वो ट्रांजेक्शन ही लिखे जाएंगे जो उस तरीके के होंगे और हर एक तरीके के ट्रांजेक्शन के लिए अलग अकाउंट बनाया जाएगा, तो उसको बोलते हैं क्लासीफाइंग। और फिर समराइजिंग, समराइजिंग में अपन फाइनल अकाउंट बनाएंगे तो उनमें उन सब का निचोड़ निकाल लेंगे, एकदम पूरा निचोड़ निकाल लेंगे पूरी साल का। तो उस फाइनल अकाउंट का एक पन्ने को देखते हमें समझ में आ जाएगा कि हमारे बिजनेस में प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। इतने सारे छत्तीस हजार ट्रांजेक्शन देखने की हमें जरूरत नहीं है, सिर्फ एक पेज देखेंगे, एक दो पेज देखेंगे और बातें समझ में आ जाएगी। तो फाइनल अकाउंट में समराइजेशन हो जाता है, फाइनल accounts में। और ये हम सारी चीज़ें आगे देखने वाले, टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, अभी मैं सिर्फ समझा रहा हूँ, ठीक है। अब ये तो हो गया भाई कि अकाउंटेंसी में रिकॉर्डिंग होती है, क्लासीफाइंग होती है और समराइजिंग होती है ट्रांजैक्शन की। लेकिन कौन से ट्रांजैक्शन की, कौन से ट्रांजैक्शन की, उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है इन टर्म्स ऑफ मनी होने चाहिए ट्रांजैक्शन भैया। उन ट्रांजैक्शनों के हम रिकॉर्ड करेंगे, क्लासीफाई करेंगे और समराइज करेंगे। यानी कि जो भी ट्रांजैक्शन आप करो वो होने चाहिए जिनमें पैसे या तो आप दो या फिर लो। अब बोलोगे भाई आप ट्रांजैक्शन में तो पैसे देते या फिर लेते हैं, हर ट्रांजैक्शन में ऐसे ही होता है, ऐसे नहीं होता। जैसे मान लो आप मालिक को किसी, कोई भी मालिक है किसी शॉप का, किसी बिजनेस का, उसके भैया बेटा पैदा हुआ, बेटा पैदा हुआ, अब इसको रिकॉर्ड करेगा क्या वो accounts में? मतलब उसको बेटा पैदा हुआ, इसको रिकॉर्ड करेगा क्या? ये कोई मनी में नापने वाली चीज थोड़ी है कि बेटा पैदा होता है मेरे दो हजार रुपये का बेटा पैदा हुआ, नहीं मेरे तो दस हजार वाला बेटा पैदा हुआ, ऐसा नहीं नाप सकते ना। तो ये चीज रिकॉर्ड नहीं हुई क्योंकि वो इन टर्म ऑफ मनी यानी पैसे के संदर्भ में, पैसे में उसको अपन नहीं नाप सकते। तो वही ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होंगे अकाउंटेंसी में जिसको पैसे के रूप में अपन नाप सकते हैं। जैसे मान लो अकाउंटेंसी करने वाले जो है बिजनेस का ऑनर है, उसकी शादी हुई, अब शादी को भी रिकॉर्ड नहीं कर सकते ना आप, क्योंकि शादी एक फीलिंग वाली चीज है, तो उसमें मनी का कोई काम नहीं है। तो मनी का काम होना चाहिए उसी में, उसी, उसी चीज को रिकॉर्ड करेंगे जिसको मनी के टर्म में नापा जा सकता है। जैसे पेट्रोल भरवाया सौ रुपए का, जैसे किसी को सैलरी दी हजार रुपए की, तो इन चीजों को नाप सकते हैं, इन्हीं को रिकॉर्ड करेंगे। और of transaction of financial character, साथ में मनी में तो होने चाहिए, ठीक है, और ट्रांजैक्शन होने चाहिए फाइनेंशियल कैरेक्टर के, जो मैंने बताया अभी आपको कि शादी ब्याह बेटा पैदा होना, इन चीजों को नहीं रिकॉर्ड करते क्योंकि ये चीजें नापी नहीं जा सकती। वैसे ही आपका कोई कर्मचारी है, आपके, आपके कोई मान लो ऐसा एम्प्लॉय काम करता है दुकान में, जैसे सेठ जी होते हैं और बाकी कई लोग काम करते हैं, तो कई लोग होते हैं बहुत अच्छे होते हैं भैया, बहुत ईमानदार होते हैं, तो उनकी ईमानदारी को हम रिकॉर्ड कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि उसको नाप नहीं सकते ना पैसे में, भाई इसके पास दस रुपए की ईमानदारी है, उसके पास बीस रुपए की ईमानदारी, ऐसे नहीं कर सकते ना, वो एक फीलिंग है, तो फीलिंग्स को हम सिर्फ महसूस करते हैं, उनको रिकॉर्ड नहीं करते। तो अकाउंटेंसी में तो सिर्फ और सिर्फ उन ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड किया जाए जिनको पैसे में नाप सकते हैं, क्योंकि ये पैसे का खेल है सारा, पैसे के लिए पैसे की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि पैसा कमा रहे हैं या फिर गंवा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उसी के लिए सारा अकाउंटेंसी का सारा झंझट ये है जो है मायाजाल बिछाया गया है। तो जिस चीज को पैसे में नहीं नाप सकते वो इस मायाजाल में नहीं आएगा। ओके, और उसके बाद में ये सारा काम हमने किया, रिकॉर्डिंग की, क्लासीफाई की, समराइजिंग की, उन ट्रांजैक्शन की जिनको मनी में नाप सकते हैं, इन टर्म्स ऑफ मनी जो ट्रांजैक्शन है, ठीक है, उनका सारा का रिकॉर्ड, क्लासीफाई, समराइजिंग सब कुछ किया। क्यों करते हैं ये? ताकि हम लास्ट में रिजल्ट्स निकाल सकें और फिर उनको इंटरप्रिएट कर सकें। रिजल्ट्स का मतलब क्या कि भाई मैंने बिजनेस किया, मैंने साल में बहुत सारे ट्रांजैक्शन किया, अब सब तो मुझे याद रहेंगे नहीं ना कि मैंने क्या क्या किया, क्या क्या नहीं किया, तो इसलिए मैं उनको लिखता रहता हूँ और फिर मैं उनको अकाउंटेंसी में रिकॉर्ड करूंगा, फिर क्लासीफाई करूंगा, फिर समराइज करूंगा, और साल के लास्ट में मैं देखूंगा कि भाई मैंने कितने रुपए कमाए और कितने रुपए मैंने गंवाए, यानी कितना खर्चा हुआ, कितनी मेरी इनकम हुई, और फिर उसको देख के मैं रिजल्ट्स को इंटरप्रिएट करूंगा। इंटरप्रिएशन का मतलब होता है, इंटरप्रिएटिंग का मतलब होता है उसका दिमाग लगाना, उसको सोचना, उस पर विचार करना कि भाई इसका क्या रिजल्ट निकला। तो इंटरप्रिएट का मतलब होता है यही कि उस पर दिमाग लगा के सोचना कि क्या मुझे लॉस हुआ, या मुझे प्रॉफिट हुआ। और उसका कैसे दिमाग लगाएंगे, इस सारी इन्फॉर्मेशन को देखें, जो रिकॉर्ड की हमने क्लासीफाई की, समराइज की, जो मनी वाली इन्फॉर्मेशन थी उनको देखेंगे और फिर सोचेंगे, बैठ के इंटरप्रिएट करेंगे रिजल्ट्स को लास्ट में कि मुझे प्रॉफिट हो रहा है बिजनेस करने से या फिर लॉस हो रहा है, मैं जितना कमा रहा हूँ उससे ज़्यादा मेरे खर्चा हो रहा है या फिर मेरे खर्चा कम हो रहा है, कमाई ज़्यादा हो रही है। तो वो लास्ट में करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि हमें आगे और क्या डिसीजन लेने हैं जिससे हम अपने बिजनेस को या तो और ज़्यादा ग्रो कर सकें और अगर बहुत लॉस हो रहा है तो बिजनेस बंद कर सकें। तो ये सारे डिसीजन किसके बेस पे ले पाएंगे, अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के बेस पे। इसीलिए अकाउंटिंग बहुत जरूरी है। और फिर लास्ट में हम इंटरप्रेट करेंगे रिजल्ट्स को, ठीक है। ये तो हुई अकाउंटिंग की बात। अब कुछ एक भाई लोगों, ये जो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल एक और बात बता दूं कि जो भी मैं चलाऊंगा इस पे जो लेक्चर चलेंगे जो वो NCERT के हिसाब से चलाने वाला हूं। मैं इलेवन ट्वेल्थ NCERT के सारे कंसेप्ट और सारी चीज़ें दूंगा, तो NCERT के हिसाब से चलेंगे। आप जिस भी बोर्ड से पढ़ रहे हो उसकी किताब को आप जरूर देख लेना, जो भी मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ उस पर उनके किताबों के अंदर क्या लिखा हुआ है, क्योंकि मैं एकदम देसी भाषा में और एकदम सिंपली सिंपलेस्ट वे में आपको समझाऊंगा ताकि कंसेप्ट आपके समझ में आ जाए। एक बार कंसेप्ट समझ में आ गया ना भाई, तो उसके बाद में किसी भी किताब से पढ़ लो, कोई टेंशन नहीं है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलो बात करते हैं important aspects of accounting. Accounting जो है जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिसके बारे में सारा खेल चल रहा है, उसमें कुछ एक चीजें हैं, कुछ एक इंपॉर्टेंट चीजें हैं, उनका ध्यान रखना पड़ता है, उनका ध्यान रखना पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले जो है वो है इकोनॉमिक इवेंट। मैंने बताया अकाउंटिंग में हमेशा उन्हीं चीजों को भाइयों हम रिकॉर्ड करेंगे जो हम सीखेंगे, अकाउंटिंग आगे सीखेंगे। अभी मैं बता रहा हूं अकाउंटिंग क्या होती है और कैसे रिकॉर्डिंग होती है उसमें। तो अकाउंटिंग में उन्हीं ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे जिनको पैसे में नाप सकते हो। सबसे पहली बात ये ध्यान रखना, जिन चीजों को पैसे में नहीं नाप सकते उनका कोई काम नहीं, उनको भगा दो, बोलो भाग जाओ, तुम्हारा यहाँ पे अब तेरा यहाँ कोई नहीं है ना। तो ये गलिया ये चौबारा, यहाँ आना ना दोबारा, अब तेरा यहाँ कोई नहीं, क्योंकि तू इकोनॉमिक इवेंट नहीं है तो तेरा यहाँ कोई नहीं है, ठीक है। तो जिस चीज को नहीं नाप सकते उसको हटा दो। जैसे ये हेडफोन है, ये हेडफोन है, ये हेडफोन मैं खरीद के लाया, तो इस हेडफोन को नाप सकते हैं कि भाई हाँ ये कितने रुपए में लाया, तो ये एक इकोनॉमिक इवेंट है ना, तो मैं इसको कर सकता हूँ रिकॉर्ड। लेकिन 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 ये हेडफोन मैं खरीद के लाया, उसमें मुझे खुशी हुई, बहुत खुशी हुई, तो क्या मैं उस खुशी को नाप सकता हूँ? नहीं नाप सकता, तो उस खुशी को मैं रिकॉर्ड नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये बात है। अब दूसरी चीज जो है इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट अकाउंटिंग का, वो है identification, measurement, recording and communication. तो भाई ये क्या है, अब इन चीजों को समझो। ये चार वर्ड ना बहुत important word, identification, measurement, recording and communication. ये ट्रांजैक्शन से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, जो हमारे ट्रांजैक्शन बिजनेस में होंगे ना, जो लेन देन हम करेंगे। सबसे पहले तो आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन का मतलब ये हुआ कि हमें उन ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करना है जिनको हमें रिकॉर्ड करना है accounts में, क्योंकि बिजनेस में बहुत सारे ट्रांजैक्शन हमारे होंगे, बहुत सारे ट्रांजैक्शन होंगे, कुछ ट्रांजैक्शन इंपॉर्टेंट होंगे, कुछ नहीं होंगे। तो कौन से ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना है, कौन से ट्रांजैक्शन हमारे बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट है, उनको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। अब हो सकता है कि भाई देखो, जो बिजनेस ओनर है वो बिजनेस के लिए खर्चा करता हो और साथ में अपने बच्चे की ट्यूशन फीस भरने भी जाता हो, तो ट्यूशन फीस जो बच्चे की भरी उसने, वो बिजनेस का खर्चा नहीं है, वो उसका पर्सनल एक्सपेंसेस है। तो आइडेंटिफाई हम करेंगे कि भाई पर्सनल एक्सपेंसेस को हम बिजनेस में नहीं लिखेंगे, और बिजनेस का जो खर्चा होगा, जैसे बिजनेस के लिए बिजली का बिल भरा और एक घर के लिए बिजली का बिल भरा, तो दोनों में आइडेंटिफाई हम करेंगे कि भाई जो बिजनेस के लिए भरा है ना वो बिजनेस का खर्चा है, घर के लिए भरा हुआ तो उसका पर्सनल एक्सपेंसेस, उससे हमें मतलब नहीं है, क्योंकि अकाउंटिंग हम कर रहे हैं बिजनेस के लिए, ठीक है। बिजनेस में प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, ये आइडेंटिफाई करने के लिए हम अकाउंटिंग कर रहे हैं, तो उसके पर्सनल एक्सपेंसेस से हमें फर्क नहीं पड़ता, हमें चाहिए बिजनेस का खर्चा। तो हम आइडेंटिफाई करेंगे दोनों में कि भाई बिजनेस से रिलेटेड खर्चा कौन सा है, बिजनेस के लिए जरूरी खर्चा कौन सा है, उसको हम ले लेंगे और उसको हम रिकॉर्ड करेंगे फिर, ठीक है। तो आइडेंटिफिकेशन सबसे पहले करेंगे खर्चे का या फिर इनकम का, जो बिजनेस से रिलेटेड है, जो इंपॉर्टेंट है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए और जो बिजनेस के रिजल्ट्स निकालने के लिए, जो लास्ट में रिजल्ट निकालेंगे प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, उनके लिए इंपॉर्टेंट है, तो उन चीजों को आइडेंटिफाई करके सिर्फ उन चीजों को रिकॉर्ड करेंगे। दूसरी चीज है मेजरमेंट, यानी भाई चलो आइडेंटिफाई कर लिया कि भाई हाँ ये ट्रांजैक्शन, ये चीज बिजनेस में इंपॉर्टेंट है, बिजनेस पे इंपैक्ट डालती है, बिजनेस पे प्रभाव डालती है। फिर उसका मेजरमेंट किया जाएगा कि भाई कितने रुपए, रुपए में मेजरमेंट, कितने का ट्रांजैक्शन है। जैसे मैंने बताया बिजली का बिल भरा, तो बिजली का बिल भरा बिजनेस के लिए, तो आप देखोगे हाँ भाई आइडेंटिफाई हो गई चीज कि बिजनेस के लिए बिजली का बिल भर रहा है, दुकान का बिजली का बिल है, तो इंपॉर्टेंट तो है अपने बिजनेस के लिए। फिर उसका मेजरमेंट करेंगे कि भाई कितने का बिल है मनी में, पैसे में, क्योंकि सबसे पहली बात मैंने बताई थी इकोनॉमिक इवेंट होनी चाहिए, यानी वो इवेंट होनी चाहिए जिसको पैसे में नाप सके। तो आइडेंटिफाई करने के बाद मेजरमेंट करेंगे कि पैसा कितना गया या फिर आया। तो बिजली का बिल छह हजार रुपए का, तो मेजरमेंट होगा कि भाई छह हजार रुपए का बिजली का बिल है, मेजरमेंट भी दूसरी स्टेप पूरी हो गई। तीसरी स्टेप रिकॉर्डिंग, आइडेंटिफाई कर लिया कि ट्रांजैक्शन बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट है, मेजरमेंट भी कर लिया कि भाई इतने रुपए का है, उसके बाद उसको रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्डिंग कैसे होती है मैंने बताया था, जो फर्स्ट यहाँ पे देखो रिकॉर्डिंग की बात की थी, जर्नल एंट्रीज से रिकॉर्ड किए थे, है ना। सबसे पहले अकाउंटिंग में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होता है जर्नल एंट्री से, तो उसको हम रिकॉर्ड कर लेंगे। और उसके बाद में लास्ट में जो है वो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन क्या है? कम्युनिकेशन वो है कि भैया मैं अकाउंटेंट हूं और मेरा बिजनेस का ओनर कोई और है, जैसे मान लें बड़ा बिजनेस है, अकाउंटेंट अलग है, बिजनेस का ओनर कोई और है, तो मैंने सारी चीजों को रिकॉर्ड कर लिया। उसके बाद मैं बिजनेस के ओनर को बताऊंगा ना कि साहब आपके इतना खर्चा हो रहा है, आपके इतनी इनकम हो रही है, आप इतने घाटे में हो या इतने प्रॉफिट में हो, तो उस ओनर को, उस मालिक को मैं कम्युनिकेशन करूंगा, यानी उसको मैं संप्रेषण करूंगा, उसको मैं बताऊंगा कि अकाउंटिंग से क्या रिजल्ट निकल रहा है, तो उसको बोलते हैं कम्युनिकेशन। वो फाइनल स्टेप होती है अकाउंटिंग में, जब हम आइडेंटिफाई कर ले ट्रांजेक्शन को, फिर उसको मेजर कर ले ट्रांजेक्शन को, उसके बाद रिकॉर्ड कर ले, उसके बाद में जो रिजल्ट इंटरप्रेट करेंगे हम, रिजल्ट इंटरप्रेट करने के बाद में कम्युनिकेट करेंगे मालिक को कि भाई आपके तो प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है, अकाउंटिंग से क्या रिजल्ट निकल के आ रहा है, वो उसको बता देंगे ताकि वो अपने डिसीजन उस हिसाब से ले सके, ठीक है। तीसरी जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन में मतलब है यहाँ पे कि किस टाइप का बिजनेस आपका है। बिजनेस बहुत सारे टाइप के होते हैं, है ना, आजकल बिजनेस बहुत सारे टाइप के होते हैं। या तो आप अकेले बिजनेस चला रहे हो तो उसको बोल देंगे अपन प्रोप्राइटरशिप, प्रोप्राइटरशिप, है ना, पी आर ओ पी लिख दूं मैं, ठीक है, पी आर ओ पी लिख दूं, ओके। तीन चार आदमी मिलके एक साथ बिजनेस चला रहे हैं, यानी तीन चार आदमियों ने मिलके पैसे लेके आए कि हम सब मिलके बिजनेस करेंगे, ये देखो ये मेरा लो, ये दस हजार मेरे लो, ये दस हजार मेरे, दस हजार मेरे, तीस हजार रुपये इकट्ठे हो गए, अब चलो बिजनेस करते हैं, तो उसको बोलते हैं अपन पार्टनरशिप, है ना, पार्टनरशिप, ठीक है। और अगर मैं बड़ी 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 लेवल पे बिजनेस करना चाहता हूं तो मैं क्या बनाऊंगा, कंपनी, ठीक है, कंपनी बना के बिजनेस करूंगा, ओके। तो इस तरीके से और भी कई सारे जो है ऑर्गेनाइजेशन के टाइप होते हैं, तो इनको बोलते हैं ऑर्गेनाइजेशन। अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन पे रूल्स थोड़े अलग-अलग अप्लीकेबल होते हैं। आगे हम जब वीडियो देखेंगे और वीडियो आएगी तो उनमें समझ में आ जाएगा, अभी हम इतने डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि इंट्रोडक्शन वीडियो है। चौथी बात, इंटरेस्टेड यूजर ऑफ इंफॉर्मेशन, ये बहुत जरूरी चीज है। अकाउंटिंग जो हम कर रहे हैं, सारे ट्रांजेक्शन को हम जो रिकॉर्ड कर रहे हैं, लास्ट में जो रिजल्ट निकाल रहे हैं कि भाई लॉस हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है, तो कोई ना कोई तो ऐसा आदमी होगा ना जिसको इन सब में इंटरेस्ट है, जो चाहता है ये जानना कि प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है। आप कहोगे हाँ भाई है ना, मालिक मालिक मालिक, हमारे बिजनेस का जो मालिक है उसको ही तो पता करना है ना कि हमारे लॉस हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है। नहीं, सिर्फ मालिक नहीं है बल्कि और भी कई लोग हैं, जैसे कि सरकार।
सरकार को भी इंटरेस्ट है इस चीज में कि आपके बिजनेस में लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि अगर प्रॉफिट होगा तो वो टैक्स लेंगे आपके पास, ठीक है। तो वो जानना चाहते हैं कि भाई कितना प्रॉफिट हो रहा है। तो इंटरेस्टेड यूजर में सरकार भी आ गई, इंटरेस्टेड यूजर में एम्प्लॉय भी आ गया, आपका कर्मचारी भी आ गया। कर्मचारी बहुत मेहनत लगा के काम कर रहा है, जो आपके बिजनेस में काम कर रहा है, उसको अगर पता चलता है कि भाई बिजनेस तो बहुत प्रॉफिट कमा रहा है, तो वो क्या बोलेगा, सेठ जी मेरी भी तनख्वाह बढ़ाओ, सेठ जी आप बहुत पैसे बहुत कमा रहे हो, सेठ जी मेरी भी तनख्वाह बढ़ाओ, है ना। तो इस तरीके से वो भी हो गए, ठीक है। तो जो अपना सरकार हो गई, एम्प्लॉय हो गए, और इन्वेस्टर, इन्वेस्टर का मतलब इन्वेस्टर कोई मान लो आपके बिजनेस को देख रहा है कि भाई बढ़िया बिजनेस चल रहा है इसका तो, है ना, तो मैं इसमें इन्वेस्ट करूं, इन्वेस्ट करना चाहता हूं मैं इस बिजनेस में ना, कि मैं मेरे को भी थोड़ा प्रॉफिट हो जाए, मैं भी मेरा पैसा लगाऊं और इस बिजनेस में मुझे भी कुछ रिटर्न मिले। तो वो आपके accounts को आके देखेगा कि आप कितना प्रॉफिट कमा रहे हो, आपके सेल कितने, आपके खर्चे कितने हैं ना, तो उस चीज से डिसाइड करेगा वो कि आप उसको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना। तो वो भी इंटरेस्टेड यूजर होगा। तो इंटरेस्टेड यूजर जो है ना, इंटरेस्टेड यूजर सिर्फ मालिक नहीं होता, बाकी बाहरी लोग भी इंटरेस्टेड होते हैं आपके बिजनेस में। तो वो भी आपके accounts को देखते हैं, आपकी अकाउंटिंग को देखते हैं, आपके पूरे बुक्स ऑफ अकाउंट को देखते हैं, फाइनल अकाउंट को देखते हैं और समझते हैं कि आपका बिजनेस सही काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो इंटरेस्टेड यूजर के हिसाब से ही जो है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन तैयार की जाती है। उसी के लिए हम डबल एंट्री सिस्टम, एक प्री डिफाइंड सिस्टम काम में लेते हैं। सब लोग एक जैसा सिस्टम काम में लेंगे तभी जो ये बाहर वाले लोग हैं वो ये समझ पाएंगे कि कौन सा बिजनेस अच्छा काम कर रहा है। तो सरकार भी समझ पाएगी कौन से बिजनेस में ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, उससे ज्यादा टैक्स ले पाएगी। जो इन्वेस्ट करना चाहता है वो भी समझ पाएगा कि कौन से बिजनेस में मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि मेरे ज्यादा प्रॉफिट हो। और बैंक, जैसे बैंक भी हो गया इंटरेस्टेड यूजर, कि बैंक भी ये समझ पाएगा किसको उसको लोन देना चाहिए किसको नहीं देना चाहिए। तो सभी एक जैसा सिस्टम काम में लेंगे तो समझ पाएगा कि हाँ भाई ये वाले बिजनेस की अच्छी सेल चल रही है, उसकी अच्छी नहीं चल रही, तो मैं इसको लोन दूंगा उसको नहीं दूंगा, क्योंकि इसके पास अच्छी सेल है तो ये मेरे लोन को चुका पाएगा, वो नहीं चुका पाएगा। तो इस तरीके से वो इंटरेस्टेड यूजर होंगे जो आपके अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो हम रिकॉर्ड करना सीखेंगे, अकाउंटिंग जब सीखेंगे उसमें कैसे रिकॉर्ड होती है, उन सबको देख के बहुत सारे लोग ऐसे बैठे रहते हैं जो उनकी प्रतीक्षा करते हैं कि भाई ये इंफॉर्मेशन को ठीक से रिकॉर्ड करें, तो उसको देख के हम या तो उसको लोन दे सके या उस पर टैक्स ले सकें या फिर उसमें इन्वेस्ट कर सकें। बाहर भी बहुत सारे लोग बैठे हैं जो उस इंफॉर्मेशन को जानना चाहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं finally qualitative characteristics of accounting information. देखो मैंने बताया था कि आप जो फर्स्ट मैंने वीडियो बनाई थी डेबिट क्रेडिट के रूल की और गोल्डन रूल ऑफ अकाउंटिंग की, उसमें मैंने बताया था कि मम्मी ने सौ रुपए दिए, आपने नब्बे रुपए खर्च कर दिए, ठीक है। अब आपने नब्बे रुपए खर्च कर दिए, लेकिन आपको पूरे सौ रुपए का हिसाब देना, तो आप लिस्ट बना के लेके लिस्ट में आपने थोड़ा दस रुपए और बढ़ा दिए, दस रुपए आप वो खा गए। तो आप अपने हिसाब से लिस्ट बनाओगे, कोई दूसरा लड़का होगा वो अपने हिसाब से लिस्ट बनाएगा, तो सब अलग अलग टाइप से लिस्ट बनाएंगे। तो फिर भैया अगर कंपेरिजन करना हो, है ना, मान लो बिजनेस वाले भी ऐसे करने लग गए कि मैं मेरे बिजनेस में जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो मन मर्जी से लिख रहा हूँ, इस पेज पे ये लिख रहा हूँ, उस पेज पे वो लिख रहा हूँ, कुछ भी कहीं भी लिख रहा हूँ, और दूसरा कैसे लिख रहा है। अब मैंने जैसे बताया कि आपको कि एक साल में छत्तीस हजार ट्रांजैक्शन भी बिजनेस में हो सकते हैं, लाख ट्रांजैक्शन भी बिजनेस में हो सकते हैं। अब सब अपने अपने हिसाब से लिखेंगे, तो मुझे अगर कंपेरिजन करना है, मान लो मैं बैंक हूँ, मुझे लोन देना है, तीन बिजनेस मेरे पास आए कि भाई हमको लोन दो, हमको लोन दो, तो मैं देखूंगा भाई तुम्हारे ट्रांजैक्शन लेके आओ। अब सब अपने अपने हिसाब से अलग अलग लिखे हुए हैं, तो मैं उनको कंपेयर कर पाऊंगा क्या? नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मुझे पता ही नहीं चलेगा यार कैसे मैं इनका प्रॉफिट निकालूं, इसने तो कैसे लिखा हुआ, इसने कैसे लिखा हुआ, इसने कैसे लिखा हुआ, मुझे कैसे पता चलेगा कौन अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है, किसको मुझे लोन देना चाहिए। तो उसलिए एक specific accounting, specific accounting अकाउंटिंग सिस्टम डेवलप किया गया जिसको बोलते हैं डबल एंट्री सिस्टम। और वो क्यों किया गया, क्यों किया गया? क्योंकि जो बाहरी लोग थे, जो बाहरी लोग हैं, जो बिजनेस को देख रहे हैं कि हाँ यार ये बिजनेस चल रहा है, ये अच्छा अच्छा चल रहा है या नहीं चल रहा है, तो उन लोगों को उस बिजनेस में से जो इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, वो चाहते थे कि इस इंफॉर्मेशन में कुछ एक ऐसी विशेषताएं हो, कुछ एक ऐसी अच्छी बातें हो जिससे कि हम उसको ठीक से समझ पाएं। तो वो कौन सी विशेषताएं चाहते थे उस इंफॉर्मेशन में, उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे, qualitative characteristic of accounting information, है ना। और इसी के आधार पर फिर डबल एंट्री सिस्टम डेवलप किया गया था। देखो सबसे पहली तो क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी का मतलब होता है विश्वस, विश्वसनीयता, ठीक है। इसका मतलब कि जो भी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन बिजनेस से हमको मिल रही है, बाहर वालों को या फिर अंदर वालों को, वो विश्वसनीय होनी चाहिए, यानी वो सही होनी चाहिए, उस पर विश्वास कर सके भाई ये लिखा हुआ आ रहा है कि बिजनेस ने एक लाख रुपया प्रॉफिट कमाया तो इसका मतलब सच में कमाया है, ऐसे नहीं है कि हर कुछ हर कुछ लिख के दे दिया। तो ये अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में एक विशेषता होनी चाहिए कि वो विश्वसनीय और होनी चाहिए, रिलायबल होनी चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट विशेषता सबसे महत्वपूर्ण, क्योंकि जिस चीज पे विश्वास ही नहीं कर सकेंगे उस चीज को कैसे मानेगा कोई, तो विश्वसनीयता जरूरी है, बहुत जरूरी है। दूसरी है रेलेवेंस। रेलेवेंस का मतलब होता है, अ, इसका होता है कि रेलेवेंट होनी चाहिए इंफॉर्मेशन। हिंदी अनुवाद मुझे इसका याद नहीं आ रहा है, गूगल पे करके बताऊंगा मैं। तो रेलेवेंट होनी चाहिए इंफॉर्मेशन, ऐसे नहीं कि हर कुछ हर कुछ हर कुछ दे दिया। जो भैया तुम्हारा बिजनेस है, जो बिजनेस के ट्रांजेक्शन है, जो तुम्हारा देश, जिस देश में तुम काम कर रहे हो, जो तुम्हारी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, वो सबसे तुम्हारी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन रेलेवेंट होनी चाहिए। ऐसे नहीं हर कुछ हर कुछ रिकॉर्ड कर रहे हो, वो चीज चलने वाली है नहीं, ठीक है। और तीसरी है अंडरस्टैंडेबिलिटी, यानी कि जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन हो वो ऐसी हो कि जिसको कोई बाहर वाला आदमी आके पढ़ रहा है तो वो समझ सके कि आपके बिजनेस में प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, आपका बिजनेस कैसा काम कर रहा है, वो उसको समझ आ सके। ऐसे नहीं भैया तुमने इतनी कॉम्प्लिकेटेड, इतनी कठिन चीजें बना दी कि किसी को समझ में नहीं आ रही है, तो फिर वो इन्फॉर्मेशन का मतलब ही क्या है, जो किसी को समझ में नहीं आया उसका मतलब ही नहीं है कोई। तो इस तरीके से अकाउंटिंग सिस्टम होना चाहिए कि उसकी इंफॉर्मेशन को देखते ही लोग समझ जाए, एकदम अंडरस्टैंडेबिलिटी उसमें होनी चाहिए। और तीसरी है कंपेरेबिलिटी। कंपेरेबिलिटी का मतलब दो या तीन बिजनेस या चार बिजनेस, पांच बिजनेस की अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन मैं देखूं तो उनको कंपेयर कर सकूं कि भाई ये बिजनेस अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है, ये नहीं कमा रहा, वो अच्छा कमा रहा है, वो नहीं कमा रहा। जो कि मैंने पहले बताया था कि अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सबकी एक जैसी होगी तभी हम उसको कंपेयर कर सकेंगे। और इसीलिए बाकी जो सिस्टम चलते थे पहले अकाउंटिंग के, कोई हर कोई अपने हिसाब से कर चला रहा था, उसको हटा के डबल एंट्री सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया। Double entry system, double entry system introduce किया गया ताकि वो कंपेरेबिलिटी, अंडरस्टैंडेबिलिटी, रेलेवेंस और रिलायबिलिटी की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो लाई जा सके। तो आज की डेट में सभी लोग उसी सिस्टम से accounts बनाते हैं, तो सबके एक जैसे अकाउंट बनते हैं, तो उनको समझने में इतनी प्रॉब्लम नहीं आती। बैंक्स भी उनको देख के लोन दे सकते हैं, सरकार भी उनको देख के डिसाइड कर सकती है कितना टैक्स लेना है। और अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है उस बिजनेस में तो वो भी कर सकता है ये देख के कि भाई हाँ इसकी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन, इसकी अकाउंटिंग सबकी एक जैसी है, तो कौन ज्यादा अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है, कौन ज्यादा अच्छा काम कर रहा है, वो हम समझ सकते हैं।
तो उसी डबल एंट्री सिस्टम को हम जो है आगे पढ़ने वाले हैं आगे आने वाले लेक्चर्स में। तो ये एक स्टार्टिंग में मैंने दिया क्यों, और चलो इसके आगे थोड़ी सी और बच रहा है, एक ऑब्जेक्टिव और अकाउंटिंग और है, ठीक है। स्टार्टिंग में मैं ये दे रहा हूं इसलिए ताकि समझ सको कि क्यों हमें वो डबल एंट्री सिस्टम, क्यों हमें वो सारी चीजें पढ़नी है, ताकि वो ये ये चीजें, ये जो चीजें है ना, रिलायबिलिटी, रिलेवेंस, अंडरस्टैंडेबिलिटी, कंपेरेबिलिटी, ये सारी इंफॉर्मेशन में आ सके, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में आ सके। सब लोग एक ही जैसी चीज पढ़ के जाएंगे और फिर जो आप, आप काम करोगे जाके इंडस्ट्री में तो उस तरीके से आप accounts बनाओगे, तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो आप प्रोड्यूस करोगे उसमें आने वाले, ठीक है। अब भाई बात करते हैं Objective Of Accounting, उद्देश्य, अकाउंटिंग के उद्देश्य क्या, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है उद्देश्य। तो भाई उद्देश्य क्या है, सबसे पहला मेंटेन रिकॉर्ड। मेंटेन रिकॉर्ड का मतलब क्या, जैसे मैंने बताया कि दिन में भाई 10 से 15 ट्रांजैक्शन होते हैं और अपने को 365 दिन यानी पूरी साल भर बिजनेस करना है। तो अगर रिकॉर्ड हम नहीं लिखेंगे, लिखेंगे नहीं उन चीज़ों को, तो याद रह पाएगी क्या कि मैंने आज यार खाया हुआ याद नहीं रहता, सुबह क्या खाया था, शाम को क्या खाया था, तो इतने इतने दिनों की ट्रांजैक्शन थोड़ी याद रहेंगे। तो रिकॉर्ड मेंटेन करना सबसे पहला उद्देश्य होता है अकाउंटिंग का, कि हर चीज़ का रिकॉर्ड रहे ताकि बिजनेसमैन को सब पता रहे कि मेरे कितना खर्चा लग रहा है, कितनी मेरी कमाई हो रही है, कहाँ कहाँ कैसे कैसे कब कब क्या क्या खर्चा लगा, क्या क्या कमाई हुई, क्या क्या ट्रांजेक्शन हुए, सबका रिकॉर्ड रखेगी अकाउंटिंग, और सिर्फ उन्हीं का जो कि इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होंगे। मैंने पहले बता दिया अकाउंटिंग को रिलेटेड, अकाउंटिंग को मतलब सिर्फ उन चीजों से है जिनको पैसे में नापा जा सके, बाकी चीजों से कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात, जो दूसरा उद्देश्य है वो है कैलकुलेट प्रॉफिट एंड लॉस। भाई बिजनेस करने का उद्देश्य क्या होता है, मैं मेरे घर पे आराम से बैठ के पबजी खेल सकता हूं, लेकिन मैंने बिजनेस चालू किया क्यों, क्योंकि मुझे पैसा कमाना है। पैसे का मतलब होता है प्रॉफिट, कमाऊंगा तभी जब प्रॉफिट होगा। लॉस का मतलब तो पैसा मेरी जेब से लग रहा है, और प्रॉफिट का मतलब पैसा मैं कमा रहा हूं, जितना मैंने खर्चा किया उससे ज्यादा मेरे पास इनकम आई। तो भाई कैलकुलेट तो करूंगा ना मैं लास्ट में कि मुझे प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, क्योंकि जो बिजनेस मैंने चालू किया अगर उससे मुझे लॉस ही लॉस होता जा रहा है तो इससे अच्छा तो मैं बंद करके घर पे बैठ जाऊंगा ना, क्यों पैसे खराब करूंगा मैंने। तो प्रॉफिट होगा तभी तो मैं बिजनेस को आगे, और मान लो लॉस होगा तो फिर मैं ये भी सोचूंगा कि भाई मुझे क्या चेंज करना चाहिए ताकि मुझे प्रॉफिट हो। तो कैलकुलेट करेंगे प्रॉफिट लॉस, और वो कैसे होगा, अकाउंटिंग से ही होगा, क्योंकि अकाउंटिंग में सारी इंफॉर्मेशन रखूंगा तभी तो मुझे पता चलेगा ना कि इतने मेरे खर्चे, इतने मेरे एक्सपेंसेस, इतने मेरी इनकम, इतना प्रॉफिट या फिर लॉस लास्ट में साल के मैं निकाल सकूंगा। तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य जो है अकाउंटिंग का वो है कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट लॉस। तीसरी चीज है depiction of financial position. Depiction का मतलब होता है दिखाना, दूसरों को दिखाना, दिखावा करना, है ना, of financial position. Financial position का मतलब क्या होता है कि कोई भी बिजनेस है, अभी बिजनेस चलेगा तो आप उसमें खर्चा करोगे, आप अलग अलग असेट खरीद लाओ, बिजनेस के लिए आपने ट्रक खरीदा, बिजनेस के लिए आपने फर्नीचर खरीदा, बिजनेस के लिए आपने बिल्डिंग खरीदी, बिजनेस के लिए आपने मशीनें खरीदी, ठीक है। और एक बिजनेस है जो लॉस में चल रहा है, उसके बिक रहे हैं, उसका फर्नीचर बिक गया, उसकी मशीन बिक गई, उसका ये बिक गया, उसका वो बिक गया। तो जब हम अकाउंटिंग करते हैं, जब मैंने ये बताया था, रिकॉर्ड होता है ट्रांजैक्शन पहले, फिर क्लासीफाई होता है, फिर समराइज होता है। तो समराइजेशन में जब फाइनल अकाउंट बनते हैं तो उनमें हम सब कुछ लिखते हैं कि भाई इतनी हमारी असेट है, इतनी हमारी लाइबिलिटी है, इतनी हमारे पास संपत्तियां हैं जो हमने खरीदी है, मशीनें हैं, बिल्डिंग है, फर्नीचर है, और इतनी हमारी लाइबिलिटी है, इतने इतने हमको पैसे चुकाने हैं लोगों को, ठीक है, इतने सरकार को चुकाने हैं। तो उस समराइज्ड इंफॉर्मेशन को देख के हम क्या समझ सकते हैं, उसको देख के हम समझ सकते हैं कि फाइनेंशियल पोजिशन क्या है, जो बिजनेस है उसकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, बिजनेस स्ट्रोंग है फाइनेंशियली, यानी फाइनेंशियली मजबूत है या फिर कमजोर है, यानी कि अमीर बिजनेस है या फिर गरीब बिजनेस है, समझ रहे हो। किसी आदमी का आपको एकदम फर्स्ट इंप्रेशन में देखना है कि भाई वो गरीब है या अमीर है, तो कैसे देखोगे? उसका घर देखोगे या उसके कपड़े देखोगे? अगर फटे पुराने कपड़े हैं तो इसका मतलब आप समझोगे गरीब है, और अगर मस्त कपड़े हैं और मस्त घर है तो इसका मतलब अमीर है। तो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन में भी, अकाउंटेंसी में भी और बिजनेस के बारे में भी अगर आपको देखना है अमीर है या गरीब, तो उसमें हम देखेंगे अकाउंटिंग की इन्फॉर्मेशन। और उसमें अगर हमें जो समराइज्ड इन्फॉर्मेशन दिख रहा है कि इसकी असेट मस्त है, इसकी असेट खूब मस्त है, तो उसकी फाइनेंशियल पोजीशन हम मानेंगे स्ट्रॉन्ग है। और जिसकी असेट कमजोर है, लाइबिलिटी ज़्यादा है, तो उसकी फाइनेंशियल फाइनेंशियल पोजीशन हम मानेंगे कमजोर है उस बिजनेस की, समझ गए? तो इस तरीके से अकाउंटिंग से बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन भी दिखती है। चौथा जो है वो है प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन टू यूजर। जो उद्देश्य है अकाउंटिंग का चौथा, वो है प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन टू यूजर। जो मैंने सबसे पहले बताया कि अकाउंटिंग का मेन उद्देश्य यही है कि सारा काम करके, ये सारा काम करके, देखो ये सारा काम करके रिकॉर्ड करेंगे, ट्रांजैक्शन को क्लासीफाई करेंगे, समराइज करेंगे। ये सारा काम क्यों कर रहे हैं? ताकि उसका फिर इंटरप्रेट करें रिजल्ट कि भाई प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और फिर उसकी यूजर को देखो यहाँ पे लिख रहा है इंटरेस्टेड यूजर ऑफ इंफॉर्मेशन, ठीक है, जो इंटरेस्टेड यूजर है इंफॉर्मेशन के उसको हम प्रोवाइड कर सके इंफॉर्मेशन। जो मैंने यूजर बताए थे, कौन कौन से यूजर थे? सरकार थी, सरकार थी यूजर, मालिक था जो बिजनेस का मालिक है वो था, कर्मचारी थे, कर्मचारी मतलब एम्प्लॉय थे, ठीक है, और उसके अलावा जो इन्वेस्टर थे, इन्वेस्टर थे वो भी थे, बैंक थे, बैंकों को लोन देना होगा, अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन देखेंगे आप कितना रुपया कमा रहे हो, नहीं कमा रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, तभी लोन देंगे आपको। इन्वेस्टर पैसा तभी लगाएगा जब उसको पता रहेगा बिजनेस अच्छा है, आगे अच्छा चलेगा। कर्मचारी भी बोलेंगे भैया तुम बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हो तो हमको भी सेठ जी थोड़ा बहुत बोनस दे दो। मालिक जो है, मालिक खुद देखना चाहता है कि भाई प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है। सरकार चाहती है देखना कि ये भाई बिजनेस ग्रो कर रहे हैं, नहीं कर रहे, ग्रो कर रहे तो टैक्स का है, हमारा टैक्स क्यों नहीं दे रहे हैं ना, जीएसटी कितना भरा, क्या भरा, उस सब के लिए सरकार भी देखती है। तो ये सारे जो है ये है यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन। और बाकी जैसे एनसीएलटी कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल है, ठीक है, और बाकी सेबी हो गया है ना, आरबीआई हो गया, आरबीआई किसके केस में हो गया, बैंक्स के। ये सारी ये सारी संस्थाएं हैं सरकार की जो कंट्रोल रखती है कंपनियों पे, ठीक है। तो वो कंट्रोल कब रख पाएगी, तब उनको पता रहेगा कंपनी क्या कर रही है, और पता कैसे चलेगा, वो पता चलेगा अकाउंटिंग से। और अकाउंटिंग के यूजर यही लोग हैं जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन देख के पता करते हैं कि कंपनी में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है। तो ये सारे यूजर हो गए, तो उन यूजर को इन्फॉर्मेशन देना भी अकाउंटिंग का एक उद्देश्य है। तो भाई लोगों ये थी अकाउंटिंग के बारे में एक इंट्रोडक्शन। अकाउंटिंग का समझ में आ गया होगा कितनी इंपॉर्टेंट है अकाउंटिंग। अकाउंटिंग से, अकाउंटिंग के बिना बिजनेस कर पाना बड़ा मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा आपके कितने खर्चे हैं, आपके कितने प्रॉफिट है, आपका क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, बिजनेस किधर जा रहा है, किस दिशा में जा रहा है। और ना ही किसी सरकार को पता चलेगा कि बिजनेस वाले क्या करें, ना ही इन्वेस्टर्स को पता चलेगा कि भाई किस बिजनेस में प्रॉफिट है, ना ही बैंक वाले कोई लोन वोन देंगे। तो अकाउंटिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो चीज आप पढ़ने वाले हो, जो चीज आप सीखने वाले हो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये दिमाग में सबसे पहले बात रखना कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज आप सीखने वाले हो। और मैंने बता दिया क्या उद्देश्य है, क्या है ऑब्जेक्टिव, क्यों हम ये पढ़ रहे हैं। तो अब ये समझ में आ गया कितनी जरूरी चीज आप पढ़ रहे हो और कितने ध्यान से आपको इसको पढ़ना चाहिए। तो अब हम चालू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में जो है टर्मिनोलॉजी होगी अकाउंटिंग की, उसको हम देखेंगे कि टर्मिनोलॉजी कौन सी है, क्या होती है टर्मिनोलॉजी, अलग अलग जो शब्द है जो अकाउंटेंसी में काम में ले जाते हैं, अलग अलग वर्ड है जिनके बारे में हम नॉर्मल लाइफ में नहीं सुनते हैं, उनके बारे में हम जानेंगे कि उनका मतलब क्या होता है, क्योंकि वो आप आगे फिर सुनने वाले हो बार बार जब आप अकाउंटेंसी पढ़ोगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और thank you very much for watching this video and have a good day. और लाइक और शेयर कर देना उन लोगों के साथ में जो कॉमर्स पढ़ रहे हैं या फिर कॉमर्स के बारे में ज्ञान लेने की इच्छा रखते हैं। जय हिंद।